16.3.3 टेफलोन क्या आपने ऐसे बर्तनों के बारे में सुना है जिसमें खाना पकाने पर खाना चिपकता नहीं है? आखिर इन बर्तनों पर किस पदार्थ की परत चड़ाई जाती होगी? वास्तों में यह पदार्थ एक बहुलक टेफलोन होता है जिसका उपयोग विद्दुत रोधी उपकरण बनाने में भी किया जाता है टेफलोन का उपयोग ऐसे पाई-पिया नली बनाने में किया जाता है जो संशारक पदार्थों सांद्रशार अमलराज के संपर्क में आते ह आजकल टेफलॉन का उपयोग पैकिंग वाले दिये गया चित्र के अनुसार गैसकेट बनाने में भी किया जाता है टेफलॉन टेट्राफ्लॉरो एथिलीन से बना होता है जिसे उच्च दाब पर उत्प्रेरक की उपस्थिती में बनाया जाता है अन, सी, सिंगल बॉन्ड एफ, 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 सिंगल तापमान पर टेफलोन नहीं पिघलता है और किसी भी रसायन के प्रतिय निश्क्री होता है अता टेफलोन की परत चड़े बर्तनों में खाना पकाते समय धीमी आज का उप्योग किया जाना चाहिए आपने कभी सोचा है कि रेनकोट, बरसाती, टेबल कवर, साइकल या मोटर साइकल में लगने वाला मटगार्ड, खिलोने, हाथ के दस्ताने और केबल तार या विद्धुतिय समान की कोटिंग में लगने वाले पदार्थों में क्या समानता है यदि इन सभी पदार्थों को देखें तो पता चलता है कि ये पदार्थ विद्धुत के खूचालक होते हैं और पॉली विनाईल क्लोराइड पी वी सी के बने होते हैं PVC बनाने के लिए Vinyl Chloride को उत्प्रेरक की उपस्थिती में गर्म किया जाता है यह भी उश्मा और रसायन के प्रती निश्क्री होता है N. C single bond CL, single bond H, double bond C, single bond H, single bond H, vinyl chloride उत्प्रेरक की उपस्थिती में गर्म करने पर N. Single bond C, single bond CL, single bond H, single bond C, single bond H, single bond C, single bond CL, single bond H, single bond H, single bond H, single bond H, single bond whole N, polyvinyl chloride 16.3.5 Polythene का पर्यावरण पर प्रभाव दैनिक जीवन में पहले हम पेड़ों से प्राप्त होने वाले उत्पादों का जादा उप्योग करते थे फिर चाहे वह फरनीचर हो, कागज की थैलियां हो या जूट आदी के वस्त्र हो इन पदार्थों का आसानी से विघटन भी हो जाता था किन्तु पेड़ों की कटाई से पर्यावरण और संतुलित होता था मनुष्य ने पेट्रोलियन से प्राप्त उत्पाद पॉलिथिन का यह सोचकर उप्योग करना शुरू किया कि इससे कम से कम पेड़ तो नहीं कटेंगे हम जानते हैं कि पॉलिथिन पर अधिकतर रसायनों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता इस कारण पॉलिथिन का विघटन नहीं हो पाता है जिससे यह तेजी से पर्यावरण प्रदूशन का कारण बनता जा रहा है पॉलिथिन विघटित न होने के कारण न केवल मानो जीवन बलकी संपूर्ण पारिस्थितिक तंत्र को प्रभावित करता है यदि इसे जला कर नस्ट किया जाए तो सियो टू और सियो जैसी गैसें उत्पन होती है दिये गए चित्र से स्पस्ट है कि पॉलिथिन के लगतार उपयोग से पानी हवा मिट्टी जैसे प्राकृतिक कारक प्रदूशित हो रहे हैं पॉलिथिन खाकर जानवर बीमार पढ़ रहे हैं और उनकी मृत्यू भी हो रही है क्योंकि उनमें इसे पचाने की शमता नहीं होती इस तरह से और जैविक कारकों के साथ साथ जैविक कारकों पर भी पॉलिथिन का दुश प्रभाव पढ़ता है मनुश्य भी इसके प्रभाव से अच्छूता नहीं है अब ऐसी स्थिती में हमारा प्रात्मिक कर्तव्य है कि पॉलिथिन के उप्योग को न्यून या समाप्त करें इस दिशा में कई सार्थक कदम भी उठाए गये हैं शोद से यह भी पता चला है कि कुछ सोक्षम जीव पॉलिथिन के विगटक होते हैं पर अभी इस संबंध में और शोद किये जाने आवश्यक हैं पॉलिथिन को पिगला कर सड़क बनाने के कारी भी प्रस्तावित हैं पॉलिथिन के पुनह चक्रण रिसाइक्लिंग को लेकर भी काम हो रहे हैं आपने ये जरूर सोचा हुआ कि हम प्लास्टिक्स को रिसाइकल क्यू नहीं कर लेते आए ब्रीफ में से एक बार देखते हैं प्लास्टिक्स को रिसाइकल करने के लिए पहले तो डिफरेंट प्लास्टिक्स को मैनुली अलग किया जाता है ये प्लास्टिक्स काफी लेंदधी और महनत वाला होता है कई तरह के मटिरिल्स में मिक्स पॉलिमर्स पाए जाते हैं इसलिए इन्ह रिसाइकल करने के बजाए डम्प कर दिया जाता है प्लास्टिक को अगर किसी तरह रिसाइकल कर भी लिया जाए तो resulting plastic की quality में कमी आ जाती है सच तो यह है कि plastics का recycling rate दूसरे recycling rates से बहुत कम होता है लेकिन इन दिनों different industries के plastic recycling rates में improvement देखने को मिला है दुनिया भर में plastic polymers को plastic identification code दिया गया है जिनका इस्तिमाल recycling में किया जाता है इन codes को आप किसी भी wrapper या plastic materials पे आसानी से देख सकते हैं अलग-अलग municipalities अलग-अलग तरह के plastics को recycle करती है generally number one और number two के plastic को recycle करना मुश्किल होता है इन higher number की plastics को rigid plastic कहते हैं इस तरह हम कह सकते हैं कि plastics को dispose करना एक मुश्किल काम है plastics के use को घटाने, recycle करने या reuse करने के अलावा क्या आपके पास इन्हें dispose करने का कोई idea है इसका एक तरीखा ये हो सकता है कि इन्हें burn करके मिली हुई energy का सही इस्तिमाल किया जाए PVC जैसे कुछ plastics में halogenated polymers होते हैं जब इन polymers को burn किया जाता है तो इनसे hydrochloric acid जैसे toxic fumes release होती है ये fumes हमारे respiratory system को बुरी तरह प्रभावित करती हैं इसके लावा polymers को जलाने पे carbon dioxide जैसी greenhouse gases भी release होती है जो कहीं न कहीं global warming को बढ़ाती है लगभग 10% oils का इस्तिमाल petrochemicals के रूप में किया जाता है ये plastics का सबसे अच्छा alternate हो सकते हैं लेकिन इसमें अभी कुछ problems है आपको क्या लगता है ये कौन सी problems हो सकती है Bioplastics, biodegradable plastic है यानि ये compostable है इसे bacterial process के जरिये dispose किया जाता है हलाकि ये तो इसके फायते हैं लेकिन फिर भी Bioplastics के साथ में कई problems हैं जिने solve करना जरूरी है Bioplastics generally starch, maize, cellulose और polylectic acid जैसे renewable raw materials से तयार किये जाते हैं ये सबी materials हमें plant से मिलते हैं यहाँ पर ये बड़ा ही आसान सा सवाल है कि land का इस्तिमाल हम Bioplastics का raw material तयार करने के लिए करें ये अनाज उगाने के लिए हला कि पहले हमने कहा था कि Bioplastics compostable होते हैं लेकिन वास्ताव में ये किसी plant material के जैसे पूरी तरह compostable नहीं होते अगर आप किसी Bioplastics folk को अपने compost में फिंक दें और ये मान कर चलें कि कुछ महिनों में ये dirt में तबदील हो जाएगा तो आपको निराश होना पड़ेगा वास्ताव में Bioplastics को जल्दी Decompose करने के लिए हमें High Intensity के साथ-साथ High Heat की जरूरत होती है आई एक बार जल्दी से समरी देख लेते हैं Plastics को Dispose करने के Landfill, Recycling या Incineration जैसे Methods की कई समस्यां हैं हलाकि Bioplastics, Normal Plastics के अपेक्षा थोड़ा अच्छा रहते हैं लेकिन Land Use, Quality और Composting Process के चलते इसे Plastics का Best Alternative नहीं कहा जा सकता Plastics के इस्तिमाल को घटाना और सभी Plastics को एक साथ Dispose करना ही एक मात्र Best Alternative है